आप 12th में हो और बीसीए करने का सोच रहे हो और दिमाग में सवाल आ रहा है कि बीसीए की पढ़ाई पता नहीं कितनी टफ होगी। जो स्टूडेंट्स कॉमर्स और आर्ट्स बैकग्राउंड से होते हैं उनके मन में तो ये ख्याल ज्यादा ही आता है कि क्या वो बीसीए में 3 साल सर्वाइव कर भी पाएंगे या नहीं। तो अगर ये कंफ्यूजन आपके मन में भी चल रहा है तो bca fundas by Sunstone के आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं वो 3 चीजें जो आपको बीसीए करने से पहले पता होनी चाहिए। इनको जानने के बाद आपके काफी कंफ्यूजन्स क्लियर हो जाएंगे। तो अगर आप चैनल पर नए हो और बीसीए को लेकर बहुत कुछ जानना चाहते हो तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और अगर वीडियो में दी गई इंफॉर्मेशन आपके bca career में हेल्पफुल साबित होती है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। So without wasting any single second, let's begin with the video. मैंने 12th में IT computers कुछ नहीं पढ़ा है, ना मैंने कभी प्रोग्रामिंग की है, यानी I don't know coding at all.
अरे टेंशन नहीं लेने का, अपुन है ना।
तो क्या मैं बीसीए कर पाऊंगा? अगर ये क्वेश्चन आपके मन में भी है तो मैं आपको यहां पे क्लियर करना चाहूंगा कि कोडिंग की अगर आपको जीरो नॉलेज भी है तो भी आप बीसीए आराम से कर सकते हैं। इनफैक्ट बीसीए में आपको मेजॉरिटी बच्चे वही मिलेंगे जिन्होंने पहले कभी प्रोग्रामिंग नहीं की होती है, क्योंकि बीसीए की यही खासियत है कि वो एक ऐसा कोर्स है जो साइंस के साथ साथ बाकी सभी स्ट्रीम के स्टूडेंट्स को भी सॉफ्टवेयर फील्ड में एंटर होने का मौका देता है, जिनमें से बहुत से कंप्यूटर या IT field को पहले से जानते ही नहीं हैं। और एक बात, बीसीए में आपको प्रोग्रामिंग लैंग्वेज कहीं बी से नहीं पढ़ाई जाएगी, बट स्क्रैच से पढ़ाई जाएगी। कोडिंग के फंडामेंटल कॉन्सेप्ट समझाए जाएंगे, considering you are very new to computer coding and software world. हमें यह समझना होगा कि बीसीए कोई एडवांस्ड कोर्स नहीं है, बट बेसिक कोर्स है। बीसीए के फर्स्ट ईयर में आपको basic but most important programming language C सिखाई जाती है। सी प्रोग्रामिंग की लैब्स होती है जहां पे आप हैंड्स ऑन कर पाते हैं। नेक्स्ट ईयर आप C++ सीखते हैं, तो ऐसे आप अपने कोडिंग स्किल सेट्स को स्टेप बाय स्टेप डेवलप करते हैं बीसीए में। तो प्रोग्रामिंग पहले आती है या फिर नहीं, ये मैटर नहीं करता है। मैटर करता है कि बीसीए में आप अपने इंटरेस्ट से आए हैं कंप्यूटर एप्लीकेशंस, प्रोग्रामिंग, कोडिंग ये सब सीखने के लिए, ना कि किसी और के कहने पे। इस अप्रोच से अगर आप बीसीए में जा रहे हो तो ये कोर्स आपको मुश्किल नहीं लगेगा। अब कॉमर्स और आर्ट्स वाले स्टूडेंट्स ने बड़ी मुश्किल से तो 10th में मैथ्स से छुटकारा पाया था, अब बीसीए में फिर से मैथ्स, तो मैथमेटिक्स कितना टफ होगा एक नॉन साइंस स्टूडेंट के लिए? ये क्वेश्चन अक्सर रहता है कॉमर्स और आर्ट्स स्टूडेंट का जो बीसीए में एडमिशन लेने का प्लान कर रहे होते हैं। इसे एक्चुअल में टफ कहना मैं गलत कहूंगा, ऐसा इसलिए क्योंकि आप सोच रहे होते हैं कि बीसीए में तो साइंस वाले बच्चे भी आएंगे जिन्होंने 11th 12th में मैथ्स पढ़ा होगा और आपने तो 10th तक ही मैथ्स पढ़ा है। तो ये जो टफ वाला कंसेप्ट है ना, ये आपके दिमाग में तब आता है जब आप कंपैरिजन करते हो। अब मान लीजिए बीसीए में सभी बच्चे कॉमर्स और आर्ट्स से आए हैं और आपके मन में यह ख्याल अब कम आएगा कि मैथ्स पता नहीं कितनी टफ होगी, क्योंकि अब आपके मन में तसल्ली होगी कि सभी बच्चे सेम लेवल के हैं। तो एक्चुअल बात यह है कि बीसीए में मैथ्स को समझने के लिए आपको बस थोड़ा सा ज्यादा टाइम, ज्यादा एफर्ट देना पड़ेगा as compare to science students, क्योंकि मैथ्स सब्जेक्ट आपने 2 साल से छुआ भी नहीं है। और जिन स्टूडेंट्स ने 11th 12th में मैथ्स पढ़ा है उन्हें बीसीए का मैथ्स समझने में कंपैरेटिवली कम टाइम और कम एफर्ट लगेगा, बस इतना ही फर्क है। यहां पे मैं आपको बता दूं कि बीसीए के फर्स्ट ईयर में आपको फाउंडेशनल मैथमेटिक्स, डिस्क्रीट मैथमेटिक्स जैसे सब्जेक्ट पढ़ाए जाएंगे। इनका सिलेबस डिजाइन इस तरीके से किया जाता है कि सभी बच्चे बेसिक से इन्हें समझ पाएं। ऐसा नहीं होगा कि जो चीजें पढ़ाई जाएंगी वो सब आपके ऊपर से जाएंगी। ध्यान रखें, आपका मैथ्स फर्स्ट क्लास से नहीं छूटा है, 10th से छूटा है। आप जल्दी कोप अप कर लेंगे मैथ्स में। अब ऐसा भी देखा जाता है कि बीसीए में एडमिशन लेने वाले बहुत से स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो हिंदी मीडियम स्कूल से आते हैं और बीसीए के सब्जेक्ट्स कंप्लीटली इंग्लिश में होते हैं। तो यहां मैं कहना चाहूंगा कि हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट्स को शुरुआत में थोड़ी दिक्कत तो जरूर होती है, लेकिन इस चीज को वो एक बैरियर लेके ना चलें। इंग्लिश जैसा कि एक ग्लोबल लैंग्वेज है और सॉफ्टवेयर कंपनीज में अगर आप फ्यूचर में काम करना चाहते हैं तो इंग्लिश लिखना और बोलना तो आपको धीरे धीरे सीखना ही पड़ेगा। तो क्यों ना बीसीए की क्लासेस शुरू होने से पहले से ही आप इन चीजों की प्रैक्टिस करना शुरू कर लें। डिजिटल के इस जमाने में easily accessible internet, mobile app से आप easily Hindi to English concepts practice कर सकते हैं। और बीसीए में बहुत सी बुक्स ऐसी भी आती हैं जिनमें line to line Hindi to English conversion होता है, ताकि जहां पे इंग्लिश में आपको कुछ चीजें समझ ना आए आप हिंदी में उनका ट्रांसलेशन देख सकते हैं। लेकिन इसको आदत नहीं बनाना है, इसको बस अपने आप को जल्दी से जल्दी इंग्लिश में कंप्लीटली कंफर्टेबल करने के लिए यूज करना है। अब मेरे हिसाब से बीसीए की पढ़ाई को लेके आपके मन में जो 3 सबसे बड़े डर थे वो काफी हद तक क्लियर हो गए होंगे और बीसीए लेने के लिए आपके डिसीजन में काफी हेल्प हुई होगी। तो अगर ऐसा है तो वीडियो को जरूर लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। आप जैसे और भी स्टूडेंट्स होंगे जिनके लिए बीसीए से रिलेटेड ये इंफॉर्मेशन हेल्पफुल साबित हो सकती है, तो जरूर इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें उन सभी स्टूडेंट्स के साथ। और अगर आप चाहते हैं बीसीए पे फ्री करियर काउंसलिंग, वो भी बाय सनस्टोन, तो check the link in the pinned comment below और यही लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी देखने को मिल जाएगा। So thanks for watching our video. हम जल्द लेके आएंगे बीसीए से रिलेटेड एक और ऐसा ही doubt clearing video. Till then, take care, stay safe and believe in you.